आज हम बात करेंगे knock knee और बोलेग के बारे में। knock knee और बोलेग की जो समस्या होती है वो कहीं ना कहीं पेरेंट्स की गलती की वजह से होती है, जो हमारे पेरेंट्स नहीं समझ पाते हैं बचपन में। आ, कुछ जो भी मालिश की वजह से या फिर वॉकर की वजह से जो उन्होंने गलतियां कर ली होती हैं, उसी की वजह से जो हमारे छोटे बच्चे होते हैं वो knock knee की समस्या को झेल रहे होते हैं और धीरे धीरे बड़े होकर के कहीं ना कहीं वो मेडिकली अनफिट हो जाते हैं। जब भी वो फोर्स की मतलब ज्वाइनिंग लेने जाते हैं तो जब मेडिकल होता है तो वो छट जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आप ऐसी गलती ना करें। आज मैं आपको इस वीडियो में यही बताने वाली हूँ कि knock knee और बोलेग होता क्या है और किस वजह से होता है, और अगर हो गया है तो इसे दूर करने के क्या क्या उपाय हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो पे आप बिल्कुल बने रहिएगा क्योंकि बच्चे के भविष्य का सवाल है। जो knock knee होता है फ्रेंड्स, आप जैसा कि वीडियो में देख पा रहे हैं, बिल्कुल घुटने से सटा हुआ है ना, घुटने तक बिल्कुल सटा हुआ, उसके नीचे पैर फैला हुआ है। और बोलेग की बात मैं कर लूँ, जैसा आप अभी भी वीडियो में देख रहे हैं, बोलेग हमारा बिल्कुल घुटने तक जो है वो फैला रहेगा और नीचे आके जो एंकल होता है वो सटा होता है, बिल्कुल मतलब घुटने से ऐसे हो जाता है पैर ऐसे। तो फ्रेंड्स, ये जो होता है कहीं ना कहीं आप देखते होंगे इससे बहुत सारे लोगों की शादी भी छट जाती है। देखने में ऐसा भी लगता है कि ये ठीक से चल नहीं पा रहा है और मेडिकली अनफिट, तो ये बहुत बड़ा रीज़न है ना। और ये आमतौर पे बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। जो हमारे न्यू पेरेंट्स होते हैं वो नहीं समझ पाते हैं और उनकी लापरवाही की वजह से ये चीज़ें हो जाती हैं। फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे कि ये कैसे होता है। अब हमारे पेरेंट्स बचपन में जब मालिश कर रहे होते हैं बच्चों का, तो बिल्कुल मालिश करने का तरीका है कि दोनों पैर को पकड़ के अच्छे से साथ में लेके मालिश करें। लेकिन अगर वही पेरेंट्स एक पैर को अकेले एक पैर को अकेले मालिश कर रहे हैं तो उससे क्या होगा कि जो बच्चा होगा उसका पैर एक बराबर नहीं होगा ना, एक बराबर नहीं होगा तो कहीं पे बच्चे का पैर मतलब टेढ़ा भी भाग सकता है या सीधा भी, मतलब वो कहीं ना कहीं knock knee या बो लेग वाली समस्या हो सकती है। शुरू में ये चीज़ें नहीं पता चलती हैं, लेकिन मालिश फ्रेंड हमें बहुत बेहतर तरीके से करना है। और मालिश की मैंने वीडियो भी डाल रखी है डिस्क्रिप्शन में, आप उसको देख सकते हैं। पूरे पैर की मालिश बहुत अच्छे से है। और अगर पेरेंट्स ना समझते हुए गलती से मालिश कर देते हैं जल्दी जल्दी में या अच्छी तरीके से नहीं करते हैं तो हमारे बच्चे को आगे चल के भुगतना पड़ता है। फ्रेंड्स, कुछ पेरेंट्स होते हैं जिनको बहुत शौक़ रहता है वाकर में डालने का ना, वो छठवां सातवां महीना लगते ही उनको लगता है कि अब तो मेरा बेटा वाकर में रहेगा, वो वाकर में डाल देते हैं। वाकर में डालने के बाद क्या होता है कि बच्चे का पैर ठीक से नहीं पहुंच पाता है और बच्चा बिल्कुल पैर फैलाने की कोशिश करता है, पैर फैला के एक पैर नीचे तो एक पैर लटका रहेगा। हाँ, तो इससे भी बच्चे का जो पैर होता है वो बिल्कुल टेढ़ा हो जाता है ना, तो कहीं ना कहीं वो भी knock knee और बोलेग की समस्या होती है। और मैं आपको बताऊं कि मैंने भी इस चीज़ को फेस किया, इसलिए मैं आप लोगों से, क्योंकि Health seven जो है वो अपने अनुभव को ही साझा करता है, तो आप लोग वॉकर में भी अपने बच्चे को एक सही समय के बाद, मतलब दस महीना कंप्लीट होने के बाद ही डालें। और इसका वीडियो भी मैंने बना रखा है कि सही समय क्या है वॉकर में डालने का, आप लोग उससे डिस्क्रिप्शन में जाके देख लीजिए, लिंक मैंने शेयर कर दिया है। बहुत ही मतलब आपको उससे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बिल्कुल देखिएगा। फ्रेंड्स, यही हमारी लापरवाही होती है। हम लोग क्या करते हैं, जब हमारा बच्चा चलने लगता है, धीरे धीरे चलने की कोशिश करता है, तो उसे बहुत ज़्यादा चलाने लगते हैं और वो बच्चा भी ठीक से पैर अपना नहीं कंट्रोल कर पाता है और जल्दी जल्दी पैर बढ़ाता है। उस समय हमें ये ध्यान देना है कि अपने बच्चे को थोड़ी थोड़ी देर चलाएँ, थोड़ा मतलब थोड़ी थोड़ी देर चलाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा रेस्ट कराएं। अगर हम अपने बच्चे के साथ ज़बरदस्ती करेंगे तो उससे भी हमारे बच्चे को प्रॉब्लम होगी। और ये सारी चीज़ें हमें शुरू में नहीं दिखती हैं, लेकिन जब हमारा बच्चा धीरे धीरे दो साल, तीन साल, चार साल का होता है तो ये एकदम फ़र्क नज़र आने लगता है ना, नॉकनी और बोलेग की। शुरू में नहीं पता चलता है साल डेढ़ साल तक, लेकिन धीरे धीरे समझ में आने लगता है जब हमारा बच्चा चलने लगता है ठीक से। तो फ्रेंड्स, आप लापरवाही ना करें। अब मैं बात करूंगी कि अगर नॉकनी या बोलेग हो गया तो इसे दूर कैसे करें, इसके उपाय क्या क्या हैं। तो इसके उपाय यही हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले कि आप अपने बच्चे को बीच में तकिया ना, पैर के बीच में यहाँ पे बिल्कुल एक अच्छा सा तकिया ले जो थोड़ा कंफर्ट हो बच्चों के लिए, मतलब बहुत ज़्यादा भारी भरकम तकिया ना हो, उसको पैर के बीच में लगाएं। तो आपको तकिया लेना है और तकिया को बीच में लगा के बहुत अच्छे से अपने बच्चे का पैर किसी दुपट्टे से या फिर अमेजोन पे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, एक नॉक नी करेक्टर आता है। ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। मेरे हस्बैंड ने भी इसे यूज किया हुआ है, क्योंकि उनका भी उनको भी नॉक नी की समस्या थी, जांघ के पास उनका सटता था, तो उन्होंने इसको यूज़ किया। इसलिए मैं आप लोगों से बता रही हूँ कि ये चीज़ आप लीजिए, बहुत ही बेहतर होता है। अपने बच्चे को बिल्कुल तकिया लगा के अच्छे से बांध दीजिए। बांधने के बाद फ्रेंड्स, लेकिन आपको इस समय ये ध्यान देना है कि जो आपका बच्चा है, क्योंकि छोटा बच्चा होता है, हम बहुत ज़्यादा फोर्स नहीं कर सकते उसे ना। हमारे छोटे बच्चे को धीरे धीरे किसी भी चीज़ की आदत डलवानी पड़ती है। तो हमें ये काम शुरू के पंद्रह दिन तक ना, कब तक, शुरू के पंद्रह दिन तक ही करना है, और वो भी दस से पंद्रह मिनट ना। और आपको ये ध्यान देना है कि जब भी आप तकिया लगाएं और नॉकनी करेक्टर से उसको बांधें या दुपट्टे से अगर आप नहीं ले रहे हैं तो तो आप ध्यान दें कि वो सुबह का टाइम ना हो, क्योंकि जब हमारा बच्चा सो के उठता है तो उसकी बॉडी पूरी तरीके से रिलैक्स होती है, उसकी जो आ, हड्डियों में खिंचाव नहीं होता है, हड्डियाँ बिल्कुल सिकुड़ी होती हैं, नसें सिकुड़ी होती हैं। लेकिन वही हमारा बच्चा थोड़ी देर खेल ले, कूद ले, थोड़ा वार्म अप हो जाए, बॉडी उसकी गर्म हो जाए, तो आप देखिए कि हड्डियों में खिंचाव बहुत अच्छे से होता है। तो आप जब भी ये काम करें शाम के टाइम में करें। और आपको ये काम करने से पहले अजवाइन और सरसों का तेल बहुत अच्छे से गर्म करना है। गर्म करके बच्चे के पैर में पूरी तरीके से मालिश करनी है। कम से कम आप दस मिनट मालिश करिए ताकि बच्चे का पैर सोख ले।
सोखने के बाद फिर आप तकिया लगा के उसको नॉकनी से बांध दीजिए और बांधने के बाद आप दस से पंद्रह मिनट तक बांधे रखिए। अगर बच्चा अनकम्फर्ट भी फील कर रहा है तो उसको किसी तरह समझा के रखिए। शुरू के पंद्रह दिन तक आपको ऐसे करना है। लेकिन उसके बाद फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा पूरी तरीके से ठीक हो जाए, क्योंकि मेरी एक व्यूअर का कमेंट भी आया था कि उसकी बच्ची चार साल की हो गई है और उनको ये समस्या है, उनकी बच्ची को ना, उनकी बच्ची को नॉकनी की समस्या। तो मैं बता दूं कि जब ये चार साल में ये दिक्कत समझ में आ रही है तो ये तुरंत तो ठीक होगा नहीं फ्रेंड्स। इसके लिए हमें क्या करना है कि अपने बच्ची को कम से कम तीन महीने तक तीन महीने तक तकिया लगा के बांधना है और शुरू में धीरे धीरे बच्चे का बस आदत डलाना है पंद्रह दिन तक। उसके बाद आपको दिन में दो बार करना है, एक बार दोपहर के बारह एक बजे के आसपास, फिर एक बार शाम को, और फिर आपको तीस मिनट तीस मिनट बारह बजे के आसपास और तीस मिनट शाम के टाइम में करना है। फ्रेंड्स, ऐसा इसलिए करना है क्योंकि अगर हम ज़्यादा टाइम तक बच्चे को वैसे रखेंगे और नॉकनी करेक्टर से बांध के रखेंगे तो वो बहुत बेहतर रिजल्ट आएगा। डॉक्टर हमें सजेस्ट करते हैं कि दो महीने तक आप ऐसा करिए, रिजल्ट अच्छा आएगा। लेकिन फ्रेंड्स, आप एक से डेढ़ महीने में आपको फ़र्क दिखने लगेगा और तीन महीने तक करने पे आपको एकदम पॉजिटिव रिजल्ट आएगा, आपके बच्चे का जो पैर है वो पूरी तरीके से सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.